लास्ट पार्ट जहाँ पर ख़त्म होता है, ये पार्ट भी शुरू होता है। यहाँ पर जब जान जी अपने घाव पर देखती है तो लिंगशाओ की किस करने के बाद सारे घाव उसके भर गए हैं। इसके बाद वो सोचती है कि इस मॉन्स्टर की किस मेरे लिए ज़रूरी है, आखिर मुझे ज़िंदा भी रहना है और हेल्दी भी रहना है, तो एक किस करने में जाता क्या है। अब जांगी से उसकी सुलह तो अभी तक नहीं हुई थी। इसके बाद वो असिस्टेंट फैंग के घर पर जाकर रहने लगता है। इसके बाद असिस्टेंट फैंग कहता है कि लिंग शाओ आपको ना घर जाना चाहिए, because जांगी मुझ पर शक करेगी कि मैंने आपको पजेस किया है। तभी लिंग शाओ कहता है कि तुम चिंता मत करो, मैं यहाँ पर रहूँगा और तुम्हारे लिए टेस्टी टेस्टी खाना बनाऊंगा। तभी असिस्टेंट फैंग को क्या पता कि लिंग शाओ कितना टेस्टी खाना बनाता है। यहीं पर जब जांगी जा रही होती तो वो अपनी कार में से लिंग शाओ को उसी लेडी के साथ देखती है और उनके साथ उनका एक छोटा बच्चा भी था। इसके बाद वो सभी बातें कर रहे होते हैं। तभी जांग जी जाती है और कहती है क्या मेरे घर से निकलते तुम्हें टाइम भी नहीं हुआ, उसके बाद तुमने एक जिंदा गर्लफ्रेंड भी ढूंढ ली। इसके बाद यहाँ पर लिंग शाओ कहता है कि प्लीज़ आप इसके बाद का बुरा मत मानिए, ये ऐसी ही है, कुछ भी कह देती है। तभी वो कहती है कि ओ हेलो, मैं बहुत ही फेमस एक्ट्रेस हूँ, इसलिए मैं ऐसे ही कुछ नहीं कहती, मेरी हर डायलॉग में कमिटमेंट होती है। इसके बाद वो कहती है सभी को मेरी सच्चाई पता ना चल जाए। इसके बाद उसे वहाँ से जाना पड़ता है, बट उसे गुस्सा तो बहुत आ रहा था। जब असिस्टेंट फैंग उसके घर आता है तो उसे कुत्ते की तरह सूंघती है कि आखिर लिंगशाओ ने उसके साथ कुछ ऐसा वैसा तो नहीं किया। तभी यहाँ पर असिस्टेंट फैंग कहता है कि मुझे पता है कि आपको मुझसे इनसिक्योरिटी होती है, तो प्लीज़ आप ब्रदर लिंगशाओ को अपने घर ही बुला लीजिए, मुझे भी जब वो मेरे साथ रहता है तो मुझे भी थोड़ा अच्छा सा फील नहीं होता। उसके बाद हम जांग जी और शुआन शुआन को देखते हैं। हम यहाँ पर एक्टिंग साइट पर ये सब एक्टिंग चल रही थी और जांग जी को हमेशा की तरह सेकंड लीड का रोल मिलता है जिसमें वो विलन बनी थी। इसके बाद शुआन शुआन को थप्पड़ मारती है। आफ्टर दैट ये दोनों फ्रेंड अपनी लाइफ के बारे में डिस्कस करती हैं और हमें पता चलता है कि शुआन शुआन दरअसल ये चिन में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टेड है। वही जांग जी का सिक्स boyfriend. दरअसल इन दोनों फ्रेंड में कमिटमेंट हुई थी कि हम कभी भी अपने एक्स boyfriend को डेट नहीं करेंगे, ना ही तुम मेरे ना ही मैं तुम्हारे। लेकिन अब शुआन शुआन जब ये चिन को पसंद करने लगी है, जबकि उसके फियांसे मिस्टर होंग पहले से जिंदा हैं। इसके बाद वो कहती है कि दिल तो बच्चा है ना, वो कुछ भी कर सकता है। यहाँ पर जांग जी कहती है कि बस कर है ना, वैसे मिस्टर होंग में तुम्हारी क्या कमी दिखती है, वैसे ये चिन भी काफ़ी अच्छा लड़का है, मैंने तो आज तक उसे किस भी नहीं किया, हम सभी भले रिलेशनशिप में रहे बट मैंने कभी उसे किस नहीं किया, उसने मेरा हाथ होल्ड तक नहीं किया, बस फ्रेंड ही रहे हम लोग हमेशा। अब जब जियांग जी के घर पर लिंगशाओ नहीं है तो यहीं पर उसके पेरेंट्स उसे विजिट करने के लिए आते हैं, वो भी रात को। यहीं पर जियांग जी कहती है कि वो क्या करे। इसके बाद वो लिंगशाओ को कॉल लगाती है और कहती है कि जल्दी वापस आओ, मॉम एंड डैड वापस आ गए हैं। इसके बाद लिंगशाओ घर से भागता है। यहीं पर उसके मॉम एंड डैड कह रहे थे कि हमारा सन इन लॉ कहाँ है, तभी वो कहती है कि वो शावर ले रहा है। यहीं पर उसके मॉम एंड डैड को यकीन तो नहीं होता because Jiang जी उन्हें पहले भी कई बार उल्लू बना चुकी है। इसके बाद वो कमरे में एंटर कर जाते हैं और कहते हैं कि वो वॉशरूम में जाकर चेक करेंगे कि उनकी सन इन लॉ वहाँ पर है भी या नहीं। इतने में ही जियांग जी डर जाती है और कहती है कि अरे भगवान, अगर वहाँ पर नहीं मिला तो मेरी मॉम मेरा सच में गला दबा देंगी। इसके बाद लिंग शाओ शावर लेकर निकलता है, क्योंकि उसे सब कुछ मामले का पता था, इसलिए वो वैसे ही एक्ट करता है जैसे कि उसे सब कुछ सिचुएशन पता हो। इसके बाद उसकी मॉम लिंग शाओ को देखते ही वहाँ से चली जाती है, जबकि वो कुछ भी करने नहीं आई थी, सिर्फ अपने सन इन लॉ को देखने के लिए आई थी कि उनकी बेटी ने कहीं उनकी सन इन लॉ के साथ कुछ बुरा तो नहीं किया। जांग जी लिंगशाओ को बुलाना चाहती थी, लेकिन लिंगशाओ अपने काम में बिजी था। इसके बाद वो एक अकेली जगह पर लिंगशाओ को मैसेज करती कि क्या तुम मुझसे मिलने के लिए आओगे। यहाँ पे लिंगशाओ उसे ढूंढते ढूंढते उस जगह पर पहुंचता है। इतने में ही के पीछे एक बंदा आकर उसे बेहोश कर देता है और उसे एक फ्रीजर वाली जगह पे बंद कर देता है। वो जगह फ्रीजर से कम नहीं थी मतलब, और उसका टेम्परेचर डिक्रीज होता ही जा रहा था। इसके बाद वो विलन लिंगशाओ को मैसेज भेजता है और उसे उसी जगह पर बुला लेता है। यहाँ पर लिंगशाओ जांग जी को पकड़ता है और उसे संभालता है कि वो सही है कि नहीं। इसके बाद उसे बचाने के लिए वो उसे अपना ब्लड देता है। यहीं पर जो विलन है वो कोई और नहीं बल्कि वही प्रोफेसर है। दरअसल में प्रोफेसर की बात करें तो उनकी भी कोई गलती नहीं है, वो अपनी बेटी एनी को बचाना चाहते हैं। यहीं पर जो विलन है वो उसकी बेटी को मार देगा अगर उसने ये सब नहीं किया, उसकी सारी फैमिली को भी, इसलिए प्रोफेसर को ना चाहते हुए भी ये सब करना पड़ रहा है। टेम्परेचर और भी ज़्यादा डिक्रीज हो रहा था। यहीं पर लिंग शाओ की हालत ख़राब हो रही थी बिकॉज उसकी सुपर पावर ठंड में काम नहीं करती। इसके बाद शुआन शॉन और असिस्टेंट फैंग परेशान होते हैं बिकॉज लिंग शाओ और जांगजी दोनों का फ़ोन बंद था। इसके बाद वो जाकर जाकर यानजी को कॉल लगाते हैं। नहीं पे यानजी अपनी पूरी पुलिस के साथ इन दोनों को ढूंढने के लिए निकलता है। जब वो उस जगह पे पहुंचता है तो उसमें पासवर्ड था। यहाँ पर वो प्रोफेसर को भी पकड़ लेते हैं, पर प्रोफेसर उन्हें सही पासवर्ड नहीं बता रहे थे। इसके बाद यानजी काफ़ी ज़्यादा डिप्रेस्ड हो जाता है और उसके बाद वो गेट ठोकने लगता है। यहीं पर जब वो येचन को कॉल करता है तभी येचन कहता है कि तुम्हें उसमें पासवर्ड डालना चाहिए, लेकिन पासवर्ड में सिर्फ दो ही चांसेस बचे हुए थे। अगर दो में नहीं खुला तो गेट हमेशा के लिए लॉक्ड हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर लास्ट टाइम पे येचन उसे बताता है कि तुम्हें आज की डेट यूज़ करनी चाहिए बिकॉज प्रोफेसर हमेशा ऐसे ही पासवर्ड डालते हैं। तो लास्ट टाइम आज की डेट से वो गेट खुल जाता है। यहीं पर जब यांजी देखता है कि लिंगशाओ ने जियांगजी को काफ़ी अच्छे से पकड़ा हुआ है, मतलब वो उसे सच में बहुत ही ज़्यादा प्यार करता है। इसके बाद वो लिंगशाओ को उठाता है और सभी लोग जांगजी को लेकर हॉस्पिटल में जाते हैं। जांगजी लिंगशाओ की वजह से ज़्यादा बीमार तो नहीं हुई थी बिकॉज लिंगशाओ से अपना ब्लड ट्रांसफ़र करके सब कुछ ठीक कर देता है। एक बार जांगजी उससे लिपटी हुई थी और कहती है कि प्लीज़ कहीं मत जाना, क्या तुम्हें अच्छा लगता है कि मैं तुम्हारे साथ ऐसे बिहेव करूं? तभी लिंगशाओ कहता है कि हाँ, बट अभी तुम्हें कुछ खाना चाहिए बिकॉज तुम बहुत ही ज़्यादा वीक हो गई हो उस एक्सीडेंट के बाद। यानजी लिंगशाओ से बात करता है और कहता है कि मुझे पूरा यकीन हो गया है कि तुम जांगजी को काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हो। दरअसल मुझे पता है कि जांगजी हमेशा खतरे में रहती है, तो प्लीज़ तुम उसका ख्याल रखोगे, प्लीज़ ऐसा मुझसे ऐसा प्रॉमिस करो। तभी लिंगशाओ कहता है कि हाँ, वो उससे प्यार करता है। यहीं पर यानजी कहता है कि भी जांगजी को कभी भी डम नहीं करना चाहता था, पर उसकी कई सारी प्रॉब्लम थी जिसने वो सुलझा नहीं पाएगा, शायद कभी नहीं, इसलिए प्लीज़ तुम जांगजी का ख्याल रखना। इसके बाद लिंगशाओ कहता है कि वो अपनी मरते दम तक उसका ख्याल रखेगा, तुम्हें चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। लिंगशाओ अब जांगजी के साथ रहने के लिए आ जाता है बिकॉज जांगजी इतने खतरे में जो थी। यहीं पर स्टन फैंग लिंगशाओ का सामान लेकर वहाँ पर आता है। इन दोनों में इस बात को लेकर लड़ाई हो जाती है कि लिंगशाओ का बनाया हुआ खाना कौन खाएगा बिकॉज उस गंदे से खाने को कुंदे से खाने को कोई भी खाना नहीं चाहता था। यहीं पर लिंगशाओ कहता है ठीक है तुम दोनों लड़ो मत, ये खाना शेयर कर कर खा लो। इसके बाद जब दोनों खाते हैं तो दोनों का ही पेट दर्द स्टार्ट हो जाता है।
जांग जी लिंगशाओ का कमरा बहुत ही अच्छे से डेकोरेट कर देती है, जैसा कि उसके बॉयफ्रेंड का होना चाहिए था। लिंगशाओ से लास्ट टाइम उसे उड़ाने के लिए बोलते हैं, यहीं पर लिंगशाओ से उठाकर ऊपर की तरफ ले जाता है। यहीं पर हम देखते हैं कि जांग जी ने बालकनी में दरअसल एक डेट का अरेंजमेंट किया हुआ था। इसके बाद ये दोनों बैठते हैं, ड्रिंक करते हैं। यहीं पर जांग जी कहती है कि चलो फाइनली मैं तुमसे एक बात कहना चाहती हूँ, और वो क्या हम ही सुन लेते हैं। इसके बाद वो कहती है कि आई लाइक यू और ये मैंने पूरे दिल से बोला है और मैं इसके लिए पूरी तरीके से श्योर हूँ और प्लीज़ तुम अपना आंसर दो। यहीं पर लिंग शाओ अपना आंसर दे भी नहीं पाता। इसके बाद ही जांग जी वहीं पर बेहोश हो जाती है। यहीं पर लिंग शाओ उसके कान में यस बोलता है, जबकि वो बेहोश हो गई थी और लिंग शाओ को पता था कि सुबह उठने के बाद उसे कुछ भी याद नहीं रहेगा कि उसने क्या कहा था और क्या किया था। उसके बाद वो सुबह लिंग शाओ से पूछती है कि तुमने मेरे रात में मेरे कान में क्या बोला था। तभी लिंग शाओ कहता है तुम्हें कुछ भी याद नहीं। तभी वो कहती है कि नहीं बट मुझे पता है क्या तुमने यस बोला था। तभी लिंग शाओ कहता है कि वो तो तुम्हें याद करना चाहिए बिकॉज तुम इतने जो इम्पोर्टेंट मोमेंट है वो कैसे भूल सकती हो। यहीं पर जांग जी कहती है कि यही तो मेरी दिक्कत है, मुझे अच्छी अच्छी बातें याद नहीं रहती हैं और बुरी बुरी बातें तो मेरे दिमाग में भरी पड़ती हैं। लिंगशा और जांग जी जांग जी के डैड के घर पर स्टे करने के लिए जाते हैं। यहाँ पर उसकी मॉम ने इन दोनों को डिनर के लिए इनवाइट किया था। बाद ये सभी ड्रिंक करते हैं और लिंगशा जाकर सो जाता है। उसने काफ़ी ज़्यादा ड्रिंक कर ली थी। यहीं पर जांग जी उसके कमरे में आती है और उसके अकेलेपन का फ़ायदा उठाती है और की शर्ट उठाकर वो उसके मसल्स को चेक करने लगती है। यहीं पर लिंग शाओ उसे पकड़ कर उसे किस करता है और उसके बाद ये दोनों पहली नाइट एक साथ स्पेंड करते हैं। यहीं पर जब जांग जी की सुबह आँख खुलती है तो कहती है कि ये क्या हुआ। दरअसल रात में ड्रिंक होने की वजह से उसे भी कुछ भी याद नहीं था, बट उसे सारे मोमेंट याद थे कि क्या क्या हुआ था। इसके बाद वो जाकर वहाँ से भाग जाती है। यहीं पर लिंग शाओ से अप्रोच करता है और कहता है क्या तुम सब कुछ भूल गई। तो वो कहती है कि नहीं, वो कुछ नहीं भूली। यहीं पर लिंग शाओ कहता है कि ठीक है, तो अब तुम्हें वही करना होगा जो मैं बोलूँगा, नहीं तुम्हें पता है ना कि रात में क्या हुआ था। तभी यहाँ पर जांग जी डर जाती है और कहती है कि हाँ वो वही करेगी जो तुम बोलोगे और कुछ भी नहीं। इसके बाद लिंग शाओ बहुत ही ज़्यादा शॉपिंग करता है, जैसे कि जांग जी करती थी। इसके बाद वो इतने महंगे महंगे कपड़े खरीदता है कि जांग जी का तो बैंक बैलेंस खाली हो रहा था। यहीं पर जांग जी को लाइन में खड़े होकर उसके लिए ड्रिंक भी खरीदनी होती है और इसके बाद उसे बहुत सारे काम करने थे। यहीं पर लिंग शाओ को मंडो वाले बच्चे की मॉम का कॉल आता है। यहाँ पर कुछ गुंडे उनके घर पर उन्हें परेशान कर रहे थे। जब लिंग शाओ वहाँ पर पहुँचता है तो वो गुंडे लिंग शाओ को अप्रोच करते हैं। लिंग शाओ उन्हें ठोक पीट कर साइड कर देता है। इसके बाद एंटर करता है। यहीं पर जांग जी अपने आप को लिंग शाओ की गर्लफ्रेंड इंट्रोड्यूस करवाती है। तभी वो कहती है कि हाँ वो जान सकती हैं, बिकॉज इतनी ब्यूटीफुल सी लड़की लिंग शाओ के साथ होगी, मतलब उसकी गर्लफ्रेंड ही होगी। यहीं यहीं पर जब वो बच्चा जांग जी को देखता है तो जांग जी को अगली बोलता है और कहता है कि तुम बहुत ही अगली वुमेन हो। दरअसल लिंग शाओ मेरे डैड बनने वाले हैं, तो तुम उनके आगे पीछे घूमना बंद कर दो, तुम अगली हो और उनके लिए तो लायक ही नहीं हो। तभी यहाँ पर जांग जी उसे चॉकलेट दिखाती है। इसके बाद उसे खुद ही खा जाती है और उसे वो बच्चा बिल्कुल ही पसंद नहीं आता। यहीं पर वो लड़का अपनी टाई कमांडो स्किल दिखाता है और उसे एक जोरदार किक मारता है। इसके बाद जांग जी के मुंह से वो चॉकलेट गिर जाती है। यहीं पर जब वो बाहर आती है तो ढंग से चल भी नहीं पा रही थी। तभी लिंग शाओ कहता है कि तो मुझे पता है उस बच्चे ने तुम्हें एक किक मारी है। तो ये कहती है कि नहीं ऐसा नहीं है। तो ये कहता है कि मुझे पता है कि तुम एम्बेरसिंग के मारे ये सब बता नहीं रही हो। इसके बाद वो जांग जी को उठाता है और अपने साथ ले जाता है और इसी के साथ हमारा ये पार्ट यहीं पे ख़त्म हो जाता है। सो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के साथ।